Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. Trumpet vine के बारे में काफ़ी दिन से हमने कोई वीडियो शेयर नहीं की थी और इसके बारे में भी हमारे पास काफ़ी सवाल आते हैं, तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हमारे पास एक सवाल आता है कि बेल को जब हम पॉट में ग्रो करते हैं, कोई सी भी फूलों की बेल हो तो उसकी हाइट कितनी हो जाती है। पहली बात तो ये पॉट के साइज़ पर डिपेंड करता है कि पॉट का साइज़ कितना बड़ा है। जब बेल को अच्छी ग्रोथ करने के लिए अच्छा स्पेस मिलेगा, ज़्यादा स्पेस मिलेगा, तो बेल उतनी ही अच्छी ग्रोथ करेगी। लेकिन ज़मीन में जो हम बेल ग्रो करते हैं फूलों की, वो ज़्यादा फैलती है और अच्छी ग्रोथ कर जाती है। लेकिन पॉट में ग्रो करने वाली फूलों की बेल का जो हाइट होता है वो ज़्यादा नहीं जा पाता है। अब जैसे ये ट्रम्पेट वाइन है, स्टार्टिंग में ये 8 इंचेस के पॉट में लगी थी, फिर हमने इसको 12 इंचेस के यानी 12 इंच के गमले में शिफ्ट कर दिया था और लास्ट ईयर हमने इसको ये 12 बाई 12 के ग्रो बैग में शिफ्ट कर दिया था। उसमें काफ़ी अच्छे से ये ग्रोथ कर रही है, लेकिन एक हाइट इसकी सीमित हो गई है, इससे ज़्यादा हाइट नहीं जाएगी। ट्रम्पेट वाइन के लीफ नोड पर रूट्स बनती हैं, हर लीफ नोड पर रूट बन जाती है। तो जैसे जैसे ये आगे की तरफ बढ़ती जाती है तो ये जैसे दीवार के आसपास कहीं लगी हुई है तो आपने देखा होगा दीवार पर ये चिपक कर चलती है, यानी कि वहीं से ही ये पोषण लेती है, नमी लेती है और आगे को ग्रोथ करती चली जाती है। मेरे एक रिलेटिव के यहाँ ये लगी हुई थी, तो वहाँ पर क्या है, उन्होंने टेरेस में इसको छोटे पॉट में लगाया हुआ था, लेकिन वो फैलती चली गई, पॉट से निकलकर छत पर फैली, छत पर फैलने के बाद वो दीवारों पर ग्रोथ करती हुई सीधी ऊपर की तरफ निकल गई। क्यों? क्योंकि उसको जो दीवारें थी और ज़मीन थी वहाँ से उसको मॉइस्चर मिल रहा था। लेकिन इससे आपका जो घर है उसकी मजबूती कमज़ोर होती है। जो सीमेंट होता है, हमने पहले भी आपको बताया, उससे ये नमी लेती रहती है और जो सीमेंट होता है उसकी मजबूती कम हो जाती है और इससे बरसात के मौसम में नमी का भी डर रहता है। घर में नमी और सीलन की शिकायत आपको मिल सकती है। इसीलिए कभी भी अगर आप छत पर ये प्लांट ग्रो कर रहे हैं या घर में भी अगर नीचे गार्डन में ग्रो कर रहे हैं बाहर की तरफ, तो भी ज़मीन पे आप ऐसी जगह ना फैलाएं जहां पर आपका घर की मजबूती कम हो, कमज़ोर हो आपकी दीवारें, तो इस बात का ध्यान रखिए। अब ये हमने जैसे इस पॉट में लगाई हुई है ग्रो बैग में, तो इसको हम जो हमारी दीवारें हैं वहाँ से सपोर्ट नहीं लेने देते हैं और केवल एक रस्सी के सपोर्ट से ही हमने इसको हैंग किया हुआ है। इसीलिए इसकी जो हाइट है वो सीमित रह गई है और ज़्यादा ये ऊपर नहीं ग्रोथ कर रही है। लेकिन हमें एक तरह से ये बुश जैसा बन गया है, तो हमें यही शेप इसकी पसंद है, इसमें ही हमें फ्लावर्स मिल जाते हैं। और ये देखिए, ये इसमें दो बेल बन चुकी हैं क्योंकि ये मल्टीप्लाई होती है, बेबी प्लांट्स इसमें ग्रो होते रहते हैं कुछ इस तरह से। बेबी प्लांट से ग्रो करने पर ट्रम्पेट वाइन की हमने वीडियो शेयर की हुई है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और इसमें एक छोटा सा तरबूज का पौधा भी ग्रो हो गया है, वाटरमेलन का, और साइड साइड में इसमें काफ़ी बेबी प्लांट्स हैं। तो अभी ये ग्रो बैग में काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रही है, हमें कोई खास देखभाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस धूप का आप ध्यान रखें, कम से कम तीन चार घंटे की धूप अगर इस बेल को मिल जाती है, बेल में अच्छी ग्रोथ होती है और इसमें फ्लावर्स भी ज़रूर आते हैं। नमी का ध्यान रखेंगे तो देखिए इस तरह की नमी इसमें हल्की रहती है।
अभी दोपहर तक आते आते अपर लेयर थोड़ी सी सूख जाती है क्योंकि हम शाम को वाटरिंग करते हैं तो सुबह की तेज़ धूप की वजह से नमी हल्की हो जाती है, लेकिन अंदर रहती ही है। ऊपर बंदर को बैठने के लिए यहाँ जगह मिल जाती है तो वहीं से ही बैठे बैठे ये इसके फूल तोड़ देते हैं। इसीलिए कभी कभी इसकी वीडियो हम आपसे फ्लावरिंग की नहीं शेयर कर पाते हैं। अभी भी इसमें थोड़ा सा नुकसान किया था, लेकिन आज इसमें थोड़े फ्लावर खिले हुए थे तो हमने सोचा आज ही इसकी वीडियो आपसे शेयर कर देते हैं। बहुत सारी हमिंग बर्ड, सन बर्ड और जो टेलर बर्ड हैं वो सभी इसमें रस लेने के लिए आती हैं। बहुत पसंद है सभी चिड़ियों को ये फूल, तो हमने उनके लिए भी ये लगाया हुआ है। बहुत अच्छा लगता है घर के नीचे से आंगन में से जब देखते हैं चिड़ियाँ इसमें से रस लेकर जाती हैं। तो फर्टिलाइज़र के लिए हम इसमें केवल गोबर की खाद ही यूज़ करते हैं। आप वर्मी कंपोस्ट या सरसों की खली या कोई भी किचन वेस्ट मैन्योर आप तैयार करके वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। बहुत आसानी से ग्रोथ हो जाती है। धूप अच्छे से मिलेगी तो फ्लावरिंग ज़रूर होगी। और 30 दिन में या 45 दिन में एक बार मिट्टी की गुड़ाई करके आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो भी खाद है आप ज़रूर दे दीजिए, तो उससे और भी अच्छी प्लांट ग्रोथ कर लेता है, फ्लावरिंग भी अच्छी हो जाती है। खाद मिलाने से पहले पानी ना दें, खाद मिलाने के बाद पानी दें तो वो अच्छे से प्लांट में वर्क करेगा। और मिट्टी की गुड़ाई करने से जो एक्स्ट्रा नमी होती है वो भी टाइम टू टाइम ख़त्म होती रहती है, उससे भी प्लांट्स अच्छी ग्रोथ कर जाते हैं। ये काम आप हर फ्लावरिंग प्लांट में कर सकते हैं। सर्दियों में इस प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है, पत्तियाँ झड़ जाती हैं, तो उसको लेकर परेशान ना हो। गर्मियों में और रेनी सीजन में काफ़ी अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग होती है। अभी इसके जो बेबी प्लांट्स हैं और ये जो एक कटिंग है, इससे दोनों से एक वीडियो अलग से आपसे शेयर करेंगे, एक ही वीडियो में दोनों को ग्रो करना बताएंगे, इसीलिए हमने ये टहनी छोड़ी हुई है। तो एक ही वीडियो में आपको बेबी प्लांट और कटिंग दोनों से ही प्लांट ग्रो करना शेयर कर देंगे। तो अभी हमने इसमें खाद मिला दिया है, फ्लावरिंग आपने देख ही ली है। फिर भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है इस प्लांट से रिलेटेड या कोई भी प्लांट से रिलेटेड, तो आप कोई भी क्वेश्चन ज़रूर पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। धूप का ध्यान रखिए, पानी हल्का ही दीजिए और तीस पैंतीस दिन में इसमें फर्टिलाइज़र मिक्स कर दीजिएगा। Thank you.